हेलो एवरीवन, जैसे कि मैंने आपको ये चैप्टर समझाया था कि क्रिया क्रिया क्या होती है, आपको जैसे समझाया था मैंने, जिन शब्दों से किसी काम का करना या होना पाया जाए उसे हम क्रिया कहते हैं। अब हम इस चैप अब हम इस चैप्टर में सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया के ऊपर एक Worksheet करेंगे। तो यहाँ देखिए, सकर्मक और अकर्मक क्रिया की पहचान हम एक Worksheet के द्वारा करेंगे, ठीक है। एक एक वर्ड वाक्य को हमने ध्यान से सुनना और ध्यान से समझना है। माँ खाना बनाती है, माँ क्या बनाती है, जब हम कोई क्वेश्चन करेंगे और उसका हमें आंसर मिल जाएगा तो हमारी सकर्मक क्रिया है। जैसे कि माँ खाना बनाती है तो हमें आंसर मिल गया कि माँ खाना बनाती है। जब हमें किसी चीज़ का आंसर मिल जाता है तो हमारी सकर्मक क्रिया होती है। अब यहाँ देखिए, मदारी बंदर को नचा रहा है। मदारी किसको नचा रहा है? बंदर को। हमें आंसर मिल जाना चाहिए। जब हमें किसी चीज़ का आंसर मिल जाता है वो हमारी सकर्मक क्रिया होती है। पक्षी उड़ते हैं, कोई क्वेश्चन बन रहा है इसमें? नहीं बनता, तो ये हमारी अकर्मक क्रिया है। पिताजी दफ्तर चले गए, पिताजी कहाँ चले गए? दफ्तर। आंसर मिल गया ना हमें, तो ये हमारी सकर्मक क्रिया है। आगे देखिए, राम पढ़ता है। अब राम किताब पढ़ता है, ऐसा तो कुछ नहीं है। हमें क्वेश्चन को कर्ता को आगे रख के बनाना पड़ता है, ये नहीं कि अब कौन पढ़ता है, ऐसे नहीं क्वेश्चन बनाना। राम क्या पढ़ता है, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं बन रहा, तो ये हमारी अकर्मक क्रिया है। दर्जी सिलता है, तो दर्जी क्या सिलता है, नहीं क्वेश्चन बैठ रहा हमारा, आंसर नहीं मिल रहा हमें, सॉरी। दर्जी क्या सिलता है, आंसर मिल रहा है इसमें? नहीं, तो ये हमारी अकर्मक क्रिया है। यहाँ भी देखिए दोबारा से राम पढ़ता है, राम पढ़ता है, क्या पढ़ता है? किताब पढ़ता है, पर हमें इसमें ना तो कोई क्वेश्चन आंसर नहीं मिल रहा क्योंकि इसमें किताब के बारे में कोई जिक्र नहीं हुआ, तो ये हमारी अकर्मक क्रिया है। ऐसे ही दर्जी सिलता है, दर्जी क्या सिलता है, हमें आंसर कुछ नहीं मिल रहा, दर्जी कपड़े सिलता है, तो ये हमारी अकर्मक क्रिया है। नेक्स्ट पेज देखिए, अब यहाँ देखो, लड़की बजार बजा रहे हैं, लड़की लड़की बजा रही है, लड़की क्या बजा रही है? सितार। हमें आंसर मिल गया, तो सकर्मक क्रिया है। बगीचे में फूल खिले हैं, बगीचे में क्या खिले हैं? फूल, हमें आंसर मिल गया, तो ये हमारी सकर्मक क्रिया है। सूरज निकल रहा है, सूरज कहाँ से निकल रहा है, ऐसा कुछ क्वेश्चन नहीं बन रहा। सूरज पूर्व से निकल रहा है, कुछ आंसर नहीं हमें मिल रहा, तो ये हमारी अकर्मक क्रिया है। गाय घास खा रही है, गाय क्या खा रही है? घास खा रही है, सकर्मक क्रिया है। अमन सो रहा है, यहाँ कोई क्वेश्चन नहीं बैठ रहा, तो ये हमारी अकर्मक क्रिया है। रजत हंस रहा है, रजत हंस रहा है, क्वेश्चन नहीं बैठ रहा हमारा कुछ भी, अकर्मक क्रिया है। धोबी कपड़े धो रहा है, धोबी क्या धो रहा है? कपड़े। हमें आंसर मिलता है जहाँ पर वो हमारी सकर्मक क्रिया होती है। हिरन दौड़ता है, हिरन कहाँ दौड़ दौड़ता है, कोई क्वेश्चन नहीं बैठ रहा है इसका हमारा, तो ये हमारी अकर्मक क्रिया है। ओके।